Hello everyone, welcome to Swa Education. इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं झारखंड फूड सेफ्टी ऑफिसर का जो एग्जाम हुआ था उसको लेकर के बात करेंगे, जो उसकी ऑफिशियल आंसर की रिलीज हुई है उसको लेकर के हम बात करेंगे। तो यहाँ पर देखो, जेपीएससी का जो पेपर हुआ था 27 मई को, उसका जो एनालिसिस था पेपर वन पेपर टू का हमने एनालिसिस किया, उसके अकॉर्डिंग जो हमने क्वेश्चंस के आंसर जो मार्क किए थे, अभी जो ऑफिशियल आंसर की आई है उसमें थोड़ा सा वेरिएशन है, ठीक है। अब यहाँ पर पेपर वन में थोड़े कम चेंजेस हैं बट पेपर टू में थोड़े से ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर जेपीएससी की जो आंसर की है, जो जेपीएससी ने यहाँ पर आंसर की दी, दी है, उसमें अगर हम देखें तो कुछ क्वेश्चंस गलत हैं, यानी कि जो उन्होंने आंसर्स मार्क किए हैं वो गलत है। लेकिन जेपीएससी इसके लिए बोल रहा है कि आप इसको लेकर के ऑब्जेक्शन कर सकते हो, बट आपके पास में ऑफिशियल एविडेंसेस होने चाहिए, तब आप यहाँ पर इसको क्लेम कर सकते हो। तो इसी को लेकर के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे। तो पेपर वन एंड पेपर टू दोनों ही यहाँ पर इंक्लूडेड रहेगा। तो यहाँ पर सबसे पहली बात, 10 जून 2024 तक आपके पास में टाइम है, यहाँ पर आप इस डेट तक ऑब्जेक्शन कर सकते हो। दूसरी बात, बहुत सारे लोग अगर ये सोच रहे हैं कि हम ऑब्जेक्शन नहीं करेंगे तो हमें मार्क्स मिल जाएगा, ऐसी गलती मत करना। सभी लोग यहाँ पर ऑब्जेक्शन करना, जिसको जिसको भी लगता है इस वीडियो को देखने के बाद में, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर ऑब्जेक्शन आपको मेल के थ्रू करना है। तो मेल क्या है? मेल है objection one eight two three at the rate J P S C dot G O V dot in. ये ऑफिशियल मेल है, इस पे आपको मेल करना होगा। अब मेल कैसे करना है ये सारी चीजें हम इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम आगे बढ़ें तो सबसे पहले आपको ये चीज समझनी है, तो पेपर वन एंड पेपर टू दोनों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर हम ऑब्जेक्शन को लेकर के जो बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो हमने पेपर कंसिडर किया है, हम बात कर रहे हैं सेट नंबर डी को लेकर के। पहली बात ये याद रखनी है आपको। दूसरी बात, यहाँ पर पेपर वन की अगर बात करें तो यहाँ पर टोटल जो क्वेश्चन हमें लग रहे हैं जिनको लेकर के आप ऑब्जेक्शन कर सकते हो, तो टोटल क्वेश्चन सिक्स है। छह क्वेश्चन यहाँ पर पेपर वन में है और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौ की, यानी कि नौ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें, टोटल नाइन क्वेश्चन है जिनको लेकर के आप पेपर टू में यहाँ पर ऑब्जेक्शन कर सकते हो, ठीक है। अब दूसरी बात, आपको एक एक चीज समझनी है। अब यहाँ पर जब आपको ऑब्जेक्शन करना है तो उसको लेकर के कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर इन्होंने इसको लेकर के एक सर्कुलर निकाला हुआ है, यहाँ पर प्रेस रिलीज यहाँ पर एक निकाला हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने बोला है कि ये जो नीचे एक फॉर्मेट दिया गया है ये आपको फॉलो करना है जब आपको ऑब्जेक्शन करना है। दूसरी बात, यहाँ पर ये भी बात लिखी गई है, ऑफिशियल मेल आईडी के थ्रू ही आपको करना है, यहीं पे आपको भेजना है। लास्ट डेट जो है वो 10 जून 2024 है, इसको ध्यान रखना है, इससे पहले ऑब्जेक्शन करना है, बाद में कुछ नहीं हो सकता। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सभी लोगों को ऑब्जेक्शन करना है, तो ज्यादा से ज्यादा जेपीएससी के पास में मेल जाने चाहिए इसको लेकर के। अब यहाँ पर आपको अपना roll number, registration number, name और इसके अलावा पेपर में आप किस पेपर को लेकर के यहाँ पर ये फिलअप कर रहे हो, पेपर वन पेपर टू वो डालना है, विषय डालना है, सब्जेक्ट नेम डालना है। साथ ही साथ यहाँ पर आपका जो सेट नंबर था वो कौन सा था, ए बी सी डी जो भी था वो आपको मेंशन करना है। उसके बाद में नीचे देखो, जब आप इसको क्या करना है, इस फॉर्मेट को आपको बना लेना है, अभी आगे देखेंगे। उसके बाद में आपको इसका प्रिंट वगैरह करा करके कर लेना है, देन इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में वहां पर आपको फिलअप करना है अपना सारा डिटेल, जैसे कि यहाँ पर नंबर डाल देना, अभी हम इसको देखेंगे आगे, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर क्या था, प्रश्न संख्या डाल देनी है। फिर यहाँ पर जेपीएससी ने जो आंसर दिया है वो यहाँ पर क्या है और आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए वो मेंशन करना है, और आपके पास में इसको लेकर के क्या यहाँ पर एविडेंसेस हैं, क्या ऑफिशियल सोर्सेस हैं, वो भी आपको यहाँ पर मेंशन करना है। ये सारी बातें मेंशन करनी है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सिग्नेचर वगैरह करने हैं डेट के साथ में, फिर आपको इसको स्कैन करके आप मेल कर सकते हो, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई कि कैसे आपको चीज़ें करनी है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अब देखो हमारे सामने पेपर वन में टोटल क्वेश्चंस जो निकल करके आते हैं वो हैं कितने, छह क्वेश्चंस हमें देखने को मिलते हैं जिनको लेकर के आप क्लेम कर सकते हो। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, पूछ रहा है कि which type of certification is required for organic food product in India, ठीक है। तो ऑर्गेनिक फूड प्रोडक्ट को लेकर के यहाँ पर सर्टिफिकेशन के बारे में पूछा था, तो यहाँ पर जेपीएससी ने जो आंसर किया है वो एगमार्क सर्टिफिकेट किया है, बट हमारे अकॉर्डिंग जो होना चाहिए वो इंडिया ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन होना चाहिए। देखो एग मार्क इंडिया में सारे ही एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के लिए होता है, बट वहां पर कहीं पर भी ये ऑर्गेनिक वर्ड जो है वो यूज नहीं होता है जब हम एग मार्क के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसको लेकर के ऑफिशियल सोर्सेस की बात करें तो एफएसएसएआई है, एफएसएसएआई में ही आपको रेगुलेशन मिल जाएगा ऑर्गेनिक फूड को लेकर के। तो यहाँ पर ये लिंक दिया गया है, उस पर जाकर के आप देख सकते हो, ठीक है। अब दूसरी बात है कि ये सब चीजें आपको मिलेंगी कहाँ पर, तो इसको लेकर के आपको यहाँ पर स्वा का ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। और उसमें आपको फ्री कंटेंट सेक्शन में जाना है, वहां पर ये पीडीएफ वगैरह आपको वहां पर मिल जाएगा और साथ ही साथ ये वीडियो भी वहां पर आपको मिल जाएगा। इसके साथ आप वहां पर देख सकते हो और इसको डाउनलोड कर सकते हो, जिससे आपको कुछ हेल्प हो जाएगी। तो यहाँ पर ये लिंक दिया गया है, तो इसके अकॉर्डिंग ये आप, हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हो। दूसरा क्वेश्चन है question number thirty one. Question number thirty one है कि which of the following is not a mandatory requirement for the food labelling under the FSS act, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर जेपीएससी ने बोला है वो बोला है डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट जो है उसको लेकर के यहाँ पर करेक्ट आंसर मार्क किया है। बट यहाँ पर हम देखते हैं तो ये क्वेश्चन जो है वो इनकम्प्लीट है, क्वेश्चन जो है वो इनकम्प्लीट है। तो यहाँ पर फिर भी अगर हमें यहाँ पर चूज करना हो तो हम ये जो इंग्रेडिएंट वाला ऑप्शन था इसको हम यहाँ पर चूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बारे में अभी हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर लेबलिंग एंड जो डिस्प्ले को लेकर के एक रेगुलेशन है उसका यहाँ पर लिंक दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर इसको चेक कर सकते हो। तीसरा क्वेश्चन हमारे सामने, इनको भी अभी हम आगे देखेंगे ना, ठीक है, जहां पर इसको हम बात कर रहे हैं उसको हम आगे अभी डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 40 है कि a mild heat treatment of food that destroy the pathogen and extend its shelf life is called, क्या बोलते हैं उसको, हम पास्चराइजेशन बोलते हैं, बट जेपीएससी ने यहाँ पर ब्लांचिंग बोला है, ठीक है। तो यहाँ पर पॉस्चराइजेशन है, ये एनसीबीआई की वेबसाइट का यहाँ पर एक लिंक है, तो बहुत सारे इसको लेकर के तो नंबर ऑफ आपको सोर्सेस मिल जाएंगे, आप यहाँ पर क्लेम कर सकते हो, ठीक है। देन अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 48, ये कह रहा है कि प्रिवेंशन ऑफ जो फूड एडल्ट्रेशन एक्ट है, पीएफए की बात करें, was promulgated in the year, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम पेपर को पढ़ते हैं, पेपर इंग्लिश में पढ़ो हिंदी में पढ़ो, तो हिंदी में लिखा गया है कि किस वर्ष ये लागू हुआ था, ठीक है। तो वहां पर अगर हम देखें तो उसके अकॉर्डिंग इसका जो आंसर होगा वो 1955 होगा, ठीक है। कैसे होगा तो इसको लेकर के देखो, हम एफएसएसएआई में जब पढ़ते हैं, specially food safety and standard act पढ़ते हैं, तो देखो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे आए हुए हैं कि ये एक्ट कब इफेक्टिव हुआ था। तो इफेक्टिव होना और बनना दोनों डिफरेंट होता है। कोई भी एक्ट तभी इफेक्टिव होता है पूरी तरीके से जब उसका रूल्स बन के तैयार हो जाता है, ठीक है। तो इसका रूल्स बन के कब तैयार हुआ था, 1955 में। तो कई जगह पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये बहुत ही अंडरस्टैंडिंग क्वेश्चन है कि यहाँ पर जब भी एक्ट बनता है, एक्ट के बाद में जब रूल बनता है तो उसके बाद में ही वो एक्ट जो है वो प्रॉपर तरीके से वर्किंग में आता है, इफेक्टिव होता है। तो इसका जो आंसर होगा, यहाँ पर इन्होंने अगर केवल इनेक्टमेंट के बारे में पूछा होता कब बन के तैयार हुआ है, तो हम 1954 के साथ जाते, बट 1955। अब यहाँ पर क्यों हम बोल रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने पढ़ा है ना बहुत अच्छे से फूड लॉ को, उन्होंने 1955 मार्क किया है। तो आप यहाँ पर क्लेम कर सकते हो, जिसको नहीं करना है वो मत करे, बट आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 52, साल्मोनेला जो बैक्टीरिया है इज मोस्टली फाउंड इन, यहाँ पर पोल्ट्री में कहाँ पाया जाता है। तो यहाँ पर इन्होंने डाइजेस्टिव सिस्टम को मार्क किया है, बट हमने अपने ऑफिशियल आंसर की जब डिस्कस की थी तो वहां पर हमने रिप्रोडक्टिव सिस्टम बोला था। तो इसके नंबर ऑफ सोर्सेस हैं। यहाँ पर पहला है एनसीबीआई की जो वेबसाइट है उसको लेकर के यहाँ पर लिंक दिया गया है, यहाँ पर पढ़ सकते हो आप। दूसरा यहाँ पर जो फूड साइंस की जो बुक आती है बी श्री लक्ष्मी मैडम की, उसका जो पेज नंबर 156 है, एग वाला जो चैप्टर है, वहां पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाले सेक्शन में दिया गया है वहां पर, ठीक है। तो वहां से आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये आपके, आपको यहाँ पर ही आप इसको लेकर के क्लेम कर सकते हो, ऑब्जेक्शन कर सकते हो। दूसरी बात है question number 92, which of the following is is a prohibited for the food additive under FSS act, ठीक है। तो यहाँ पर जेपीएससी ने जो मार्क किया है वो सनसेट येलो को येलो को मार्क किया, ठीक है। बट यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो एलोरा रेड एसी होगा। इसको लेकर के भी यहाँ पर चीजें अवेलेबल है। एक तो आपको आर्टिकल मिल जाएगा जहां पर इसको बैन किया गया था दिल्ली हाईकोर्ट ने। दूसरा यहाँ पर अगर हम एफएसएस एक्ट को देखें, एफएसएस एक्ट और रेगुलेशन, पहले एक्ट बनता है देन रेगुलेशन बनता है, तो रेगुलेशन में ही हम किसी भी तरीके के एडिटिव को मेंशन करते हैं, एक्ट में नहीं मेंशन करते। तो इसका जो रेगुलेशन है FSSR food product standard and food additive को लेकर के, उसको जब आप पढ़ोगे तो वहां पर जब आप पढ़ोगे तो यहाँ पर आपको लिस्ट में जो एलोरा रेड है वो देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इसको भी अभी अभी हम आगे देख लेते हैं एक बार। तो ये जो है ये टोटल सिक्स क्वेश्चन है जिनको लेकर के आप ऑब्जेक्शन कर सकते हो, ठीक है। अभी इतनी बात आपको समझ में आई, ये सारे क्वेश्चंस हैं। यहाँ पर हमारी स्वा की आंसर की क्या है और जेपीएससी का क्या है, इसके बाद में यहाँ पर सोर्सेस आपको दिए गए हैं। उसके बाद में जब हम आगे बढ़ते हैं तो देखो क्वेश्चन नंबर एट की अगर बात करें तो यहाँ पर देखो इन्होंने बोला था जो सर्टिफिकेशन मार्क को लेकर के एग मार्क बोला था, बट यहाँ पर जो आंसर होगा इंडिया ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन होगा। इसको लेकर के क्लियरली चीजें मिल जाएंगी। एफएसएसएआई रेगुलेशन में भी मेंशन है, आप देखोगे कि एपेडा की वेबसाइट पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पर नेशनल सेंटर फॉर जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है वहां पर भी इन्होंने मेंशन किया है, इसका लिंक पीडीएफ का वहां पर अटैच किया गया है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो according to the food safety and standard organic food regulation 2017 वाला है, उसके अकॉर्डिंग भी आप देखोगे तो यहाँ पर ऑर्गेनिक इंडिया ही जो है वो यहाँ पर सही बैठता है।
क्वेश्चन नंबर 31 की अगर हम बात करते हैं तो देखो यहाँ पर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है कि जो क्वेश्चन पूछा गया था उसके अकॉर्डिंग क्या आंसर होगा। क्वेश्चन जो पूछा गया था उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो क्वेश्चन थोड़ा सा इनकम्प्लीट था, ठीक है। वहां पर जो इंग्रेडिएंट वाला लिस्ट ऑफ इंग्रेडिएंट का पूरा स्टेटमेंट होता है except for single ingredient food, तो हम इसके साथ में जा सकते थे, ठीक है। बट फिर भी अगर हमें सेलेक्ट करना हो तो हम इसी आंसर को यहाँ पर चूज कर सकते हैं, बट क्वेश्चन जो है वो पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं था। तो यहाँ पर बोल रहा है कि फूड सेफ्टी एंड लेबलिंग जो हमारा रेगुलेशन है, डिस्प्ले रेगुलेशन 2020 वाला, उसके अकॉर्डिंग जो लेबलिंग रिक्वायरमेंट्स है उसमें क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं। जैसे इन्होंने मार्क किया है, इन्होंने मार्क किया है जो एक्सपायरी डेट और मैन्युफैक्चरिंग डेट है उसको लिखना ज़रूरी नहीं होता है, बट वो गलत होगा। तो सबसे पहली बात जो नेम ऑफ द फूड है वो भी होना चाहिए, लिस्ट ऑफ इंग्रेडिएंट्स होना चाहिए, बट अगर कोई सिंगल इंग्रेडिएंट है उसमें तो जरूरी नहीं होता है उसको मेंशन करना, ठीक है। तीसरा आता है न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, डिक्लेरेशन ऑफ रिगार्डिंग वेज और नॉन वेज ये आपको बताना होगा। फिर यहाँ पर फूड एडिटिव अगर आपने यूज किए उनको बताना होगा, declaration of name and complete address डालना होता है। उसके बाद में एफएसएसएआई लोगो और लाइसेंस नंबर तो मैंडेटरी होता ही है, नेट क्वांटिटी वो भी डालना होता है, लॉट और बैच नंबर ये सब आपको डालना होता है। ये देखो यहाँ पर लिखा गया डेट मार्किंग, जो आप मैन्युफैक्चरिंग डेट है, एक्सपायरी डेट है, वो सब यहाँ पर मेंशन करना होता है। लेबलिंग ऑफ इंपोर्टेड फूड अगर है तो वो करना होता है, कंट्री ऑफ ओरिजिन मेंशन करना होता है, इंस्ट्रक्शन फॉर यूज मेंशन करना होता है, then declaration regarding the food allergen वो भी यहाँ पर मेंशन करना होता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम जाते हैं अपने क्वेश्चन में देखते हैं तो थोड़ा बहुत अगर हमें मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर सेलेक्ट करना हो तो ऑप्शन नंबर जो हमारा ये था लिस्ट ऑफ इंग्रेडिएंट, इसके साथ में हम जा सकते हैं, बट ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं था, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर जो मार्क्स मिलना चाहिए वो सभी को मिलना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, फिर आता है क्वेश्चन नंबर 40। तो क्वेश्चन नंबर 40 की अगर बात करें तो उसमें वही है कि जो इन्होंने ब्लांचिंग दिया था, जहां पर हम एक तरीके से क्या यूज करते हैं, माइल्ड हीट ट्रीटमेंट यूज करते हैं, तो यहाँ पर इसका आंसर जो होगा वो पाश्चराइजेशन होगा। तो इसको लेकर के यहाँ पर लिंक आपको वहां पर मिल जाएगा, उसको आप देख सकते हो, बाकी यहाँ पर ये इसको आप पढ़ सकते हो। तो इसका आंसर क्या होगा, पाश्चराइजेशन होगा इसमें तो। और दूसरा यहाँ पर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। 48 की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो देखो ये स्टेटमेंट लिखा गया है कि the prevention of food adulteration bill जो है वो सबसे पहले बिल बन करके आता है, वो पास हुआ था बोथ हाउसेस से, पार्लियामेंट से, and receive the assent of the president on twenty ninth, ठीक है, सितंबर 1954 में इसको एसेंट मिली थी, जैसे food safety standard act 2006 को मिली थी, बाद में ये इफेक्टिव हुआ था। तो it came into force on first June 1955। तो अगर ये बात कहीं पे लिखी है तो इसका मतलब ऐसा तो कोई मिस्टेक करेगा नहीं कि डायरेक्टली वहां पर डेट मेंशन करी गई है। तो इसमें अगर देखोगे तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हमारा 1955 है, जिसने भी 1955 मार्क किया है वो यहाँ पर ऑब्जेक्शन जरूर करना, ठीक है।
आगे हम देखते हैं तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारे सामने आता है 52। तो क्वेश्चन नंबर 52 को लेकर के यहाँ पर अगर हम देखें जो हमारा क्वेश्चन था, जो पोल्ट्री को लेकर के अगर हम बात करते हैं तो वहां पर साल्मोनेला जो स्पीसीज होती है उसका अगर हम इन्फेक्शन की बात करते हैं तो वो हमें यहाँ पर इन्होंने डाइजेस्टिव सिस्टम मेंशन किया था, बट हम यहाँ पर रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम है उसको हमने मार्क किया था, तो वही होगा। यहाँ पर हमें नंबर ऑफ अगर हम देखें तो एक तो एनसीबीआई की वेबसाइट है, दूसरा जो बी श्री लक्ष्मी मैडम की बुक है उसका पेज नंबर 156 हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देखो दिखा गया है साल्मोनेला को लेकर के और यहाँ पर रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात हो रही है, ठीक है। तो ये हमारे पास में ऑथेंटिक सोर्स है, इसको आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो इतनी बात I hope आपको समझ में आई। फिर क्वेश्चन नंबर 92 की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 92 की बात करें तो हमने जैसे कि आपको बताया यहाँ पर सोर्सेस में फूड सेफ्टी इन स्टैंडर्ड जो हमारा रेगुलेशन है for food food product and food additive को लेकर के जो 2011 वाला है सेकंड रेगुलेशन है ये, उसी में यहाँ पर मेंशन किया गया है कि no synthetic food colour और mixture thereof except the following shall be used. तो यहाँ पर जो परमिटेड है उनके बारे में बताया गया है, जो नहीं मेंशन है यानी कि वो नहीं परमिटेड है, ठीक है। तो रेड में आप देखोगे कि यहाँ पर पॉन्सू है, आप देखोगे कार्मोइसिन है और यहाँ पर इरिथ्रोसिन है। बाकी यहाँ पर आप देखोगे कि उसके बारे में एलूरा के बारे में नहीं मेंशन है, तो इसका मतलब वो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, एलूरा रेड यहाँ पर जो है वो करेक्ट होगा, ठीक है। I hope इतनी बात आपको यहाँ पर क्लियरली समझ में आई। तो ये थे हमारे टोटल जो हमने क्वेश्चंस थे, छह क्वेश्चंस थे, उनको लेकर के अगर आप यहाँ पर ऑब्जेक्शन करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो उसको हमने यहाँ पर एक्सप्लेन करके देखा। अब बात आती है जो आपको बताया गया उसको आपको फिलअप कैसे करना है, इस बात का ध्यान रखना। तो यहाँ पर देखो आपके सामने अभी जो डिस्कस किया था कैसे करना है, तो यहाँ पर आपके सामने ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ये आपको बनाना पड़ेगा। तो इसको हम अटैच कर देंगे, पेपर वन एंड पेपर टू दोनों में करना पड़ेगा। तो पेपर टू में हम ये नहीं बताएंगे, अभी अनुभव सर आपको यहाँ पर पेपर टू में जो क्वेश्चंस है उनको वहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, बट पेपर टू में भी ऐसे ही आपको करना है, ठीक है। तो ये यहाँ पर हिंदी में लिखा था तो हिंदी में ही हमने उस फॉर्मेट को लिखा है कि आपत्ति प्रपत्र और ये प्रथम द्वितीय पत्र। उसके बाद में आपको यहाँ पर मेंशन करना है कि कौन सा आपका पेपर है, पेपर वन या पेपर टू, और यहाँ पर सेट नंबर डालना है, विषय और ये सारी डिटेल फिलअप कर लेनी है। फिर उसके बाद में उसके बाद में यहाँ पर हमने आपके लिए यहाँ पर लिंक भी डाले हुए हैं। तो आप ऐसे, पहली बात तो आपको यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह करने, सारी चीज़ें करनी, यानी कि आपको स्कैन करके भेजना होगा। तो यहाँ पर आप तो लिंक अटैच कर नहीं पाओगे, उसमें काम करेगा नहीं। तो यहाँ पर जैसे कि हमने मेंशन किया है, अगर हम यहाँ पर देखें तो पेपर वन में जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो क्वेश्चन नंबर एट था। तो क्वेश्चन नंबर एट को लेकर के यहाँ पर जैसे वही सेम बात यहाँ पर भी लिखी गई है और यहाँ पर हमने लिंक अटैच कर दिया। तो ऐसे ही आपको फिलअप करना है, जैसे यहाँ पर ये बनाया गया है वैसे ही आपको फिलअप करना है। बाकी यहाँ पर नीचे जो है वो आपको अपना सिग्नेचर वगैरह ये सब करना होगा। सेम चीज आपको पेपर वन एंड पेपर टू में दोनों में करनी है।
ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप कर सकते हो। यहाँ पर आपको सीरियल नंबर डालना है, जितने भी क्वेश्चंस आप कर रहे हो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर डालना है और उसके बाद में आपको जेपीएससी को भेज देना है, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। इसके बाद में आपको पेपर टू की जो एनालिसिस मिलेगी उसको भी आप ऐसे ही करना और उसके बाद में आपको एक फाइनल एक कंपाइल करके पेपर वन एंड पेपर टू दोनों को एक में कंपाइल करके आपको मेल करना है। तो बाईस एम बी से, बाईस एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उस बात का ध्यान रखना, जितना कम होगा उतना ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। तो मेल करने में आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो ये था। अब बाकी का आगे का जो है वो पेपर टू आपको अनुभव सर बताएंगे, ठीक है।
तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि पेपर टू में सेट डी के अकॉर्डिंग कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनको जेपीएससी ने अपनी answer key के अकॉर्डिंग करेक्ट समझा है और हम कौन से आंसर्स को अपनी answer key के अकॉर्डिंग यहाँ पर करेक्ट कंसीडर किए हुए हैं। तो आइए देखते हैं वन बाई वन कौन कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं। देखिए अगर आपके पास सेट नंबर डी है तो उसमें आपके क्वेश्चन नंबर के अकॉर्डिंगली आप पता कर सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन है। अदरवाइज आपके जो भी सेट्स हैं उनमें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है वहां पर आप जाकर के देख सकते हो। तो देखो यहां पर आप देखोगे कि टोटल नाइन ऐसे क्वेश्चंस हैं जिन पर आप क्लेम कर सकते हो और आपको क्लेम जरूर करना चाहिए क्योंकि एफएसएसएआई के अगर पर्टिकुलरली रूल की बात करें तो वहां पर जो भी बच्चे क्लेम करते हैं उन्हीं को मार्क्स दिया जाता है। तो अगर आपको लग रहा है कि आपके क्वेश्चंस को कंसीडर किया जाना चाहिए जेपीएससी के द्वारा तो आप क्लेम जरूर करिएगा। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सेट डी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर 14 जो है उसमें क्वेश्चन ये था कि which type of fat is considered healthy for heart. Heart के लिए कौन सा ऐसा फैट है जो कि हेल्दी कंसीडर किया जाता है। अब देखो जेपीएससी की answer key के अकॉर्डिंगली यहां पर मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड को करेक्ट आंसर माना गया, बट हमारे accordingly poly unsaturated fatty acid को करेक्ट माना जाना चाहिए था। और सपोज that आप यहां पर मोनो अनसेचुरेटेड को मान रहे हो तो पॉली अनसेचुरेटेड को भी मान सकते हो, या आप मल्टीपल आंसर्स को यहां पर कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि देखो मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड बेशक यहां पर इन्वॉल्व रहता है अच्छी हार्ट के हेल्थ के लिए, बट अगर आप यहां पर सर्च करोगे तो जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं वो ज्यादा रोल प्ले करते हैं अच्छी हार्ट के हेल्थ के लिए। और ओमेगा थ्री फैटी एसिड आपको अच्छे से पता है कि these type of fatty acids comes under the poly unsaturated fatty acid category. देखो मोनो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड की कैटेगरी में अगर आप पर्टिकुलरली ओलिक एसिड की बात करोगे तो ये ओमेगा नाइन फैटी एसिड होता है, but poly unsaturated fatty acid में बहुत से ऐसे फैटी एसिड्स हैं जो कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं और वो रोल प्ले करते हैं फॉर हेल्दी हार्ट। ठीक है, तो यहां पर इस आंसर को कंसीडर किया जाना चाहिए। देखो इसके सोर्स की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको एक लिंक दे दी गई है, आप इस पर्टिकुलर वीडियो में जो स्लाइड देख रहे हो इसके पीडीएफ पर जाना, पीडीएफ पर जाकर के आप इस पर्टिकुलर लिंक पर क्लिक करोगे तो उस लिंक के थ्रू आप ऑटोमेटिकली वहां पर जा सकते हो और उस सोर्स को यहां पर कंसीडर कर सकते हो।
आगे देखो हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 16 है according to the set number D of paper number 2। यहां पर क्वेश्चन बोल रहा है कि the vitamin usually added to milk for purpose of fortification. अब मिल्क में फोर्टिफिकेशन पर्पस के लिए कौन से विटामिन को ऐड किया जाता है? देखो इनके अकॉर्डिंगली क्या था, जेपीएससी के अकॉर्डिंगली यहां पर विटामिन ए को कंसीडर किया गया, बट हमारे अकॉर्डिंगली यहां पर विटामिन ए और विटामिन डी दोनों होना चाहिए। तो देखो यहां पर आप इसको क्लेम करने के लिए सीधे सीधे एफएसएसएआई के रेगुलेशन पर जाकर के वहां से डॉक्यूमेंट्स को ले सकते हो। वहां पर लिखा हुआ है कि यहां पर vitamin A as well as vitamin D दोनों ही ऐड किए जाते हैं in the milk for the purpose of fortification. तो देखो इसका भी जो लिंक है यहां पर आपको दिया हुआ है, डायरेक्टली आप एफएसएसएआई के रेगुलेशंस में जो फोर्टिफिकेशन वाला रेगुलेशन उसको ओपन करोगे और वहां पर मिल्क प्रोडक्ट के जो फोर्टिफिकेशन होते हैं वहां पर जाओगे तो वहां पर ये सारे डेटाज आपको मिल जाएंगे। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर, अगला क्वेश्चन कह रहा है question number 17 according to the set number D. यहाँ पर improvement in whipping quality of dried egg white is contributed by. Dried egg white की जो विपिंग क्वालिटी है उसको अगर आपको इंप्रूव करना है तो उसको आप कैसे कर सकते हो, बेसिकली कौन से एंजाइम्स का आप यूज कर सकते हो। एंजाइम्स में यहां पर कंसीडर किया गया सेलुलेस को, क्यों किया गया ये हमें बिल्कुल नहीं पता है क्योंकि इससे रिलेटेड हमें किसी भी टाइप का सोर्स अभी तक नहीं मिला है। देखो यहां पर करेक्ट आंसर होगा लाइपेज, और लाइपेज यहां पर दिया भी हुआ है। अगर आप जाओगे, अगर हम एक स्टैंडर्ड बुक की बात करें तो हमारे सामने फूड साइंस में बी श्रीलक्ष्मी मैम की बुक है जो कि हम स्टैंडर्ड कंसीडर करते हैं। बहुत सारे इंडिया में इंस्टीट्यूशंस हैं, I think कोई भी ऐसा फूड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इंस्टीट्यूशन शायद ही होगा जहां पर बी श्रीलक्ष्मी मैम की बुक को नहीं कंसीडर किया जाता। वहां पर एकेडमिक्स में भी इनकी बुक को चलाया जाता है। तो देखो उनमें आप अब जाओगे पेज नंबर 164 पर फूड साइंस की बुक में, तो वहां पर सीधे सीधे लिखा हुआ है कि इसको यहां पर यूज में लाया जाता है for enhancing the whipping quality. ठीक है, तो यहां पर आप इस सोर्स के थ्रू क्लेम कर सकते हो। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 28 में क्या बोल रहा है आपसे, if vegetables and fruits wash after cutting, अगर आपको फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को कट करने के बाद वॉश कर रहे हो तो which of the following vitamin are loss, तो कौन से ऐसे विटामिन हैं जिनका लॉस देखने को मिलता है। इन्होंने सी और डी को कंसीडर किया। भाई विटामिन सी तो चलो समझ में आता है कि फ्रूट्स में प्रेजेंट होता है, विटामिन डी तो शायद ही कोई ऐसा फ्रूट हो जिसमें कि प्रेजेंट होता हो, तो ये तो सीधे सीधे यहां पर गलत आंसर है। ठीक है, क्योंकि ये फैट सॉल्युबल विटामिन है, नट्स में प्रेजेंट हो सकता है हम मान सकते हैं, बट किसी भी फ्रूट और वेजिटेबल में कहां से विटामिन डी आ जाएगा। अब देखो यहां पर Swa Education के answer key के अकॉर्डिंग यहां पर बी एंड सी को कंसीडर किया गया था और ये मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर यही होगा, इसके सिवा यहां पर आंसर नहीं हो सकता इस क्वेश्चन में। तो देखो इसकी भी लिंक आपको दे दी गई है, इस लिंक के थ्रू आप जाकर के सोर्स को देख सकते हो। आगे देखो यहां पर क्वेश्चन नंबर 31 बोल रहा है कि energy value of 1 gram of carbohydrate are. ये क्वेश्चन कैसे गलत हो गया जेपीएससी के answer key के अकॉर्डिंगली, ये बहुत ही आश्चर्यजनक बात है, इसको तो बिल्कुल ही नहीं गलत होना चाहिए था। 8 किलो कैलोरीज यहां पर इन लोगों ने कौन से सोर्स के बेसिस पे बोला है ये हमें नहीं पता। मे बी ये जो एरर है ये कुछ टेक्निकल एरर की वजह से हुआ हो, यहां पर ऐसे एरर की उम्मीद नहीं होती है किसी भी स्टेट से या किसी भी ऐसी अथॉरिटी से जो कि यहां पर एग्जाम को कंसीडर करता है या एग्जाम को कंडक्ट कराता है। देखो यहां पर राइट आंसर होगा आपका 4.1 किलो कैलोरी और यहाँ पर इसके, इससे रिलेटेड भी सोर्स आपको दे दिए गए हैं, उस सोर्स पर आप बेसिकली यहाँ पर क्लिक करके उस लिंक पर जा सकते हो। आगे देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि which gas is commonly used for packaging of perishable food. देखो पेरिशेबल फूड ऐसे फूड्स होते हैं जो कि बहुत ही जल्दी स्पॉइल कर जाते हैं, उसमें बहुत ही ज्यादा अमाउंट ऑफ वाटर होता है। तो ऐसे फूड प्रोडक्ट में हम कौन सी गैस को यूज करें जिससे कि वो फूड प्रोडक्ट जो है वो कुछ दिनों तक के लिए स्टोर करने लायक रहे। तो देखो बेसिकली वहां पर इनर्ट गैसेस को यूज में लाया जाता है, खास करके अगर हम बात करें नाइट्रोजन की तो इसको यूज में लाया जाता है। मॉडिफाइड एटमॉस्फेरिक पैकेजिंग में आप लोग ऑलरेडी पढ़ते ही हो। यहाँ पर ऑक्सीजन को बिल्कुल भी यूज में नहीं लाया जाएगा, बट जेपीएससी ने ऑक्सीजन को कंसीडर किया है, क्यों किया है ये भी बिल्कुल नहीं पता हमें, मे बी किसी ना किसी टाइप का टेक्निकल एरर रहा हो। इससे भी रिलेटेड आपको यहाँ पर जो सोर्सेज है वो ईपीजी पाठशाला की वेबसाइट पर जाकर के मिल जाएंगे, आप इजिली डाउनलोड करके वहां पर उन सोर्सेज को देख सकते हो और उन सोर्सेज का पीडीएफ जो है आप अटैच कर सकते हो। आगे देखो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 जो कि कह रहा है कि the most common adulterant found in vegetable oil is. देखो वेजिटेबल ऑयल में मोस्ट कॉमन एडल्ट्रेंट कौन सा होता है, तो इन्होंने कंसीडर किया है मिनरल ऑयल को और हमने कंसीडर किया है आर्जीमोन ऑयल को। देखो कॉमनली अगर हम बात करें तो आर्जीमोन ऑयल ज्यादा कॉमन यहां पर होना चाहिए as an adulterant, but mineral oil भी होता है। और अगर आपको कंसीडर करना ही है तो आप दोनों को फिर कंसीडर करो, और मोस्ट कॉमन की अगर आप बात करोगे तो argemone oil will be the right answer. इससे भी रिलेटेड सोर्स आपको अटैच कर दिया गया है, वहां जाकर के आप इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन ले सकते हो। आगे देखो यहां पर क्वेश्चन नंबर 65 में कह रहा है कि which food adulterant is associated with the consumption of raw undercooked shell fish. देखो इस क्वेश्चन को जब एक्सप्लेन किया गया था Swa Education पर, तो वहां पर हमने बोला था कि नोरोवायरस और हेपेटाइटिस ए दोनों को यहां पर कंसीडर किया जाना चाहिए। तो दोनों को ना कंसीडर करके जेपीएससी ने कंसीडर किया हेपेटाइटिस ए को। इससे रिलेटेड भी सोर्स आपको अटैच कर दिया गया है, वहां पर दोनों दोनों यहां पर वायरसेस को इंक्लूड किया गया है, उसके बेसिस पर आप इस क्वेश्चन को क्लेम कर सकते हो। लास्ट क्वेश्चन देखो यहां पर है नाइन्थ क्वेश्चन जो कि आपको क्लेम करना है, वो पूछ रहा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट अबाउट बीएमआर। बहुत सारे ऑप्शंस थे उसमें से इन्होंने इनकरेक्ट स्टेटमेंट को बोला कि बीएमआर बढ़ता है वार्म क्लाइमेट के अकॉर्डिंगली, ये इनकरेक्ट है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट नहीं हो सकता है, क्योंकि आप जब बी श्रीलक्ष्मी मैम की न्यूट्रिशन साइंस की बुक को पढ़ोगे, 108 नंबर पेज पर जाओगे, फैक्टर्स अफेक्टिंग बीएमआर को देखोगे, तो वहां पर सीधे सीधे लिखा हुआ है कि 26 डिग्री सेल्सियस से 28 डिग्री सेल्सियस के बाद अगर आप टेम्परेचर को राइज करते हो या आप टेम्परेचर को कम करते हो तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि बीएमआर बढ़ता है। तो देखो ये आंसर यहां पर करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। यहां पर करेक्ट आंसर होना चाहिए था BMR is inversely proportional to age, क्योंकि इनिशियली जो चाइल्डहुड एज रहती है बच्चे की, वहां पर इन्फेंसी वाली जो एज रहती है उसमें बहुत ही तेजी से बीएमआर बढ़ता है, फिर बीएमआर घटता है, फिर यहां पर जब प्यूबर्टी की एज आती है, एडोलेसेंस की एज आती है, तो उस दौरान फिर से बीएमआर बढ़ता है और उसके बाद थ्रू आउट द लाइफ घटता रहता है। तो ये जो आप फ्लक्चुएशन देख रहे हो इसको आप इन्वर्सली प्रोपोर्शनल थोड़ी बोल सकते हो, ये तो यहां पर गलत आंसर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यही यहां पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट माना जाना चाहिए था, जो कि जेपीएससी ने बिल्कुल नहीं माना। उससे रिलेटेड सोर्स जो है वो बी लक्ष्मी मैम की बुक में ऑलरेडी मेंशन किया गया है।
तो स्टूडेंट्स ये थे टोटल नाइन क्वेश्चंस जिनको आप क्लेम करके अपने आंसर्स को थोड़ा सा मॉडिफाई करा सकते हो। अब ये टोटली डिपेंड करता है जेपीएससी के ऊपर कि वो कौन से स्टेटमेंट को करेक्ट मानता है, कौन से आपके द्वारा सोर्सेज जो दिए जाएंगे उसको करेक्ट मानता है। It is up to them, but आप अपनी तरफ से अपनी पूरी कोशिश करो। उसके बाद लास्टली देखते हैं कि क्या होता है। तो स्टूडेंट्स बेस्ट ऑफ लक, आप ये सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर जरूर क्लेम करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Until then thank you.